हर्याना सरकार ने शुरू की है एक महत्वपूरन योजना योजना ये है कि हर्याना के उन पेड़ों की पेंशन लगाई जाएगी जिनकी आयू 75 वर्ष से ज़्यादा हो चुकी है जी हाँ ये है अनोखी योजना लागू हो रही है हर्याना में और हर्याना देश का पहला राजा बन चुका है जहां इस तरह की पेंशन लागू की जा रही है कोशिश यह हो रही है कि जो पुराने पेड़ है उनको बचाया जाए उन पेड़ों को स्रक्षित किया जाए और जो उन पेड़ों का रखर खाव करने वाले लोग हैं उनको यह पेंशन दी जाएगी और pension जितनी बुड़ापा pension दी जाती है उतनी pension दी जाएगी हर्याना के वन परियावरन मंत्री कमरपाल गुजर ने इसकी गोशना की है और notification हर्याना सरकार ने जारी भी कर दिया है उन्हीं से सुनते हैं उन्होंने किस तरह की गोशना की है और क्या क्या लाब होने वाला है इस योजना का देखिए ये रिपोर्ट कि इस प्रकार से आवाना है कि उसमें वो लाब दायक स्थिति में जो छोटे पेड़ है उनके माम पावले में ज्यादा लाइब दूसरी बात क्या थी कि जो बड़ा पेड़े उसमें खुपकर होती है कि मतलब बीच में सुराक्सा बढ़ जाता है पराणा उने के बाद लाजी पानी रिस्ते रहता है और वो लगड़ी गड़ती उसमें खुपकरसी बढ़ जाती है तो बहुत से पक्सी है कि आज उसका नोटिक्सन हो चुपा है और मेरे दिमाग में काफी टाइम से एक बात जो बड़े व्रिक्ष्स हैं बड़े बड़े पेड़ें तो उनको देखने से अलग ताइप फिली वी उती है जैसे मां कैसे थी दियास की जानकारी बिंती ता अ यसा लगता था जब पिमें बड़ा पैड़ देखता था मेरे मन में बहुत इन से बात थी तो मैंने मुक्छ यह तो यह प्रणदार रहें तो उससे पड़नी मिलता और यह बड़े आए तो थोड़ा नुक्सान भी ताएं तो ऐसे में कोई भी वेक्ति जो बड़ा पेड़ा उसको नहीं रखना जाता है तो हमने कुछ ना कुछ इस प्रकार की रासी डेड़ी ची अनुदान देना थिये ताके लोगों का इंट्रेस्ट बड़े पेड़ को रहने और प्रयावण के लिए बड़े पेड़ का बड़ा बड़ी महत्र है जहां एक तो जो विशे सग्या उनका मानना है पेड़ जितना प्रयावण को स्रक्षन करने में बड़ा योगदान देगा कि उसमें वह लाब दायक स्थिति में जो छोटे पेड़ हैं कि मामत मुकाबले में ज्यादा लाइब दूसरी बात क्या थी कि जो बड़ा पेड़ा उसमें खोकर होती है मतलब बीच में सुराक्सा बढ़ जाता है पुराना होने के बाद लाजी पाणी रिष्ट रहता है और वो लगड़ी करती रहती उसमें खोकर सी बढ़ जाती है तो बहुत से पक्सी ऐसे हैं जो उस खोकर में अपने अंडे देते हैं तो उनके लिए भी वह बहुत ही जरू वडा राषण तो मैंने यह बात मांने मुख्यमंत्री जी के सामने लखी और माने मुख्यमंत्रीजी अनली ट्रोग इसको सवीकार करना तो अब जितनी पैंशन अंब बदरूगों को दिते उतनी पैंशन प्रतिवर सम्स पेड की भी देंगे जो पेड सतर साल से पुरण हो नाके उनको स्रक्षन दिया जा सके और उनके प्रतिय लोगों का जुखाव उनके प्रतिय सम्मान भी बढे और जो आप नो मालों छोटा मुटा को नुकसान पिसा नहीं पड़ता है उसकी भी पूर्तिय उसने कर दे और यह सिर्म पूरे देश मारी पेली स्कीन है अभी तक मै के हमें के प्रदेश मंत्री थे उंके साथ मेरी जात्षी तो और नहीं नो किया गए मैं सकी में आपने सकी म सुरूकि तो अमने सकी मी शुरू की जो था हूँ जो हमारे प्राने पेड़ हैं उनसे उनको बहुत बड़ा इस शुम जी जनतु है उनको बिश से तदला अजिक नं तो उसका उससे पता कल सकता है, हमने इसके काफी प्रताड कर ली और अभी तक 3300 से तीन जार 300 से जादा पेड हमारे उसमें आये हैं, लेकिन जैसे ही नोटिवीजन होगा उसके बाद जैसे जैसे हम यह देडा सुरू करेंगे, अगर कुछ और पेड होगे, तो निश्ची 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 तो निश देखे इसमें जो रुटीन में जिस परकार से पेड़ लगते हैं उसी परकार से पेड़ लगा रहें लेकिन अब की बार अबने अलग से एक नया प्रियास मारा सुरू किया कि जितने भी समसान गात हैं कि जितने भी सिवदाम उनकी चार दौरी की जारी तो चार दौरी के बाद मेरा खाल के पेड़ लगाना माज काफी स्वरक्षिक भी होगा और दूसरी बात ही है कि लोगों को भी काफी प्रसाजी उखानी पड़ती है जिस दिन माज आते हैं तो आसपास की चाया ने उत्ती दूसर लोग खड़े उत्ते हैं तो मैं सब्सक्राइब ने इस परकार का कुछ नियुगा देखें जो मेरे खेत में घड़ा है जो आपने तक चिनित की है और 3300 कुछ अभी तक पूरे रियने में जो कीई पूरे लेकिन मेरा नुमान है लेके संखबड है नगे तक अभी कुछ पेड़कर है जाप्लों को इस देखेंह जो में आपने एक रहे में आप ड्रीबर्ग किया आपक रहे में जोड़ाए इस अप्साम में उततुच में उत्टान है